इस समय रबी की प्रमुख दलहनी फसल के रूप में चने की बुआई का उपयुक्त समय है। अभी हाल ही में कुछ दिनों में जो बारिश हुई है, उस वर्षा के कारण अधिकांश क्षेत्रों में संरक्षित नमी खेतों में उपलब्ध है। तो इस समय किसान भाई चने की बुआई जो है वो कर सकते हैं और इसका ऑप्टिमम टाइम जो है पंद्रह नवंबर तक है। लेकिन कुछ किसान भाई यदि नमी है तो इसको पंद्रह दिसंबर तक की भी चने की बुआई कर सकते हैं। बुआई के लिए उपयुक्त किस्में हमारे राजस्थान राज्य बीज निगम और राष्ट्रीय बीज निगम के पास पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं। जो कुछ प्रमुख किस्में जो चने के लिए हमारे यहाँ से संस्तुत की गई है, उनमें आर एस जी नौ सौ तिरसठ, आर एस जी नौ सौ पैंतालीस, आर एस जी आठ सौ सात, एक सी एस जे पाँच सौ पंद्रह है। इसी प्रकार से आर एस जी नौ सौ तिहत्तर, आर एस जी नौ सौ इक्यानवे और नौ सौ चौहत्तर भी चने की उन्नत किस्में हैं, जिनसे अच्छी पैदावार मिलती है और इसमें फली छेदक की और दूसरी जो बीमारियां हैं वो नहीं लगती है। इसमें उपयुक्त समय के साथ में बीज उपचार सबसे महत्वपूर्ण होता है। जो किसान भाई चने की बुआई करना चाहते हैं वो इसमें करीब 60 से 80 किलो प्रति हेक्टेयर बीज की मात्रा काम में लेवें, क्योंकि इसमें छोटा दाना भी आता है और बड़ा दाना भी आता है, तो बीज की मात्रा दाने के हिसाब से 60 किलो प्रति हेक्टेयर और अधिकतम इसकी 80 किलो प्रति हेक्टेयर रखी जा सकती है। जो बीज आपने लिया है उसके अंदर थायरम एक दवा आती है, वो ढाई ग्राम दवा प्रति किलो बीज के हिसाब से इसको उपचारित करना पड़ता है। और जिन केशों क्षेत्रों के अंदर कुछ फफूंदनाशक या कोई जड़ जनित बीमारियों की दिक्कत हो तो वहाँ ट्राइकोडर्मा का भी उपयोग किया किसान भाई करें। इसमें 100 किलो गोबर में करीब 5 किलो ट्राइकोडर्मा को डाल के कुछ दिन सड़ा करके फिर इसको खेत में आप उपयोग में कर लें तो जड़ जनित बीमारियां जो है वो इसमें खेतों में नहीं लगेगी। जहाँ पर चने की बुआई की बात है, चूँकि एक दलहनी फसल है तो इसमें उर्वरक की मात्रा दूसरे फसलों के मुकाबले कम आवश्यकता पड़ती है। यदि आपने अच्छी तरह से फसल तैयार कर रखी है और पहले से वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद दे रखी है, तब भी करीब 20 किलो तो नत्रजन और 40 किलो इसमें फास्फोरस की आवश्यकता पड़ती है। ये विशेष ध्यान रखें कि चूंकि अधिकांश क्षेत्रों में असिंचित बुआई करते हैं तो सारी मात्रा जो नत्रजन और फास्फोरस की है वो बुआई से पूर्व किसान भाई जो हैं इसमें ऊर करके और दे दें। जिन क्षेत्रों में दीमक की परेशानी है वहाँ किसान भाई ध्यान रखें कि बीज उपचार के समय एक इमिडाक्लोप्रिड दवाई आती है, वो पाँच एम एल दवाई प्रति किलो बीज के आधार से बीज के ऊपर छिड़काव करके उसको हल्का भुरभुरा होने के बाद बुआई कर दें तो खड़ी फसल में दीमक नहीं लगेगी। और फिर भी थोड़ी बहुत यदि प्रॉब्लम आती है तो हमारी जो संस्तुतित दवाई है क्लोरोपायरीफॉस और इमिडाक्लोप्रिड, इनकी भी किसान भाई जो है वो सिंचाई के साथ में इसको उपयोग में कर सकते हैं। इस प्रकार से आप ये उन्नत किस्में और सही समय पे बुआई करके आप इसमें अधिक से अधिक पैदावार ले सकते हैं।